मैं एक kidney failure patient हूँ और अब मेरे को डायलिसिस की ज़रूरत है और मेरा डायलिसिस स्टार्ट हो गया है। मेरे को डॉक्टर ने किडनी ट्रांसप्लांट का सुझाव दिया है, पर मैं किसी वजह से ट्रांसप्लांट नहीं करवा पा रहा। तो क्या मैं डायलिसिस के साथ अच्छी ज़िंदगी बिता सकता हूँ? ये एक बड़ा क्वेश्चन है। इसका जवाब मैं इस तरीके से दूंगा कि इसमें निराश होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ट्रांसप्लांट के लिए फिट नहीं हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि ज़िंदगी ख़त्म हो गई है। तो डायलिसिस अगर आप सही टाइम पे, सही समय पे और साथ में दवाइयाँ और ब्लड प्रेशर कंट्रोल और साथ में डाइट कंट्रोल रखते हैं और रेगुलर अपने किडनी स्पेशलिस्ट या नेफ्रोलॉजिस्ट के अंडर फॉलोअप में रहते हैं, तो भी आप अपनी एक अच्छी खासी ज़िंदगी बिता सकते हैं। पर इसमें आपको ये बताना चाहूँगा कि इसको हम किडनी ट्रांसप्लांट से अगर हम कंपेयर करें तो डायलिसिस सिर्फ एक कंट्रोल है। डायलिसिस हमारी किडनी एक हफ्ते में एक सौ अड़सठ घंटे काम करती है और डायलिसिस हम सिर्फ चार घंटे का डायलिसिस हम हफ्ते में दो या तीन बार लेते हैं। तो मतलब बारह घंटे को आप एक सौ अड़सठ घंटे से कंपेयर कर रहे हैं, तो आप ये क्या अनुमान कैसे लगा सकते हैं कि बारह घंटे हमने मशीन चलाई और किडनी जो नॉर्मल किडनी एक सौ अड़सठ घंटे काम करी, तो दोनों के फंक्शन में अंतर है। जहाँ की किडनी चौबीस घंटे काम कर रही है और आपकी बॉडी को ठीक रख रही है, और जहाँ की आप बारह घंटे काम किडनी मशीन से लेके, तो डायलिसिस सिर्फ एक कंट्रोल है, क्योर नहीं है। तो उस समय के लिए या उतने एक हफ्ते के लिए तो आपका मामला सेट हो जाता है, बट ऐसा नहीं है कि आपका क्योर हो जाता है, इलाज नहीं होता है आपका। इसमें आपको एक दिन आपको डायलिसिस किया तब अच्छा लगेगा, अगले दिन आपका बदन दर्द करता है और फिर उसके बाद फिर से आपको डायलिसिस पे जाना पड़ता है। तो इसमें बेसिकली उतना अच्छा हेल्थ नहीं रहता जितना कि एक ट्रांसप्लांट में रहता है। इसमें आपको एक दिन छोड़ के एक दिन हफ्ते में तीन या चार दिन आपको डायलिसिस पे स्पेंड करने पड़ेंगे। आप ये मान सकते हैं कि आपके काम का कितना लॉस है, फाइनेंशियल लॉस बहुत ज़्यादा है। इसमें यह है कि ट्रांसप्लांट में आपको एक टाइम का खर्चा है अगर आप फिट हैं, और उसके बाद आप वापस जल्दी से जल्दी काम पे लग जाते हैं, तो आप अर्न भी करते हैं, अपनी फैमिली को भी सपोर्ट करते हैं, जबकि इसमें ऐसा नहीं है। चौथा जो quality of life है कि आपको जाना है, वापस आना है, फिर जाना है, फिर वापस आना है, जो आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आपको काफ़ी अड़चन, आप कहीं घूमने नहीं जा सकते हैं, आपकी डाइट में रिस्ट्रिक्शंस रहती हैं, आप अच्छा खाना नहीं खा पाते हैं या खाना खाने का मन नहीं करता, आपको वीकनेस लगती है।
तो ये तो बीच में मैं थोड़ा सा ये बताया हूँ कि ट्रांसप्लांट और डायलिसिस में क्या अंतर क्या है, पर फिर भी अगर किसी वजह से आपका ट्रांसप्लांट नहीं हो पा रहा है, ऐसा नहीं है कि डायलिसिस में बिल्कुल ज़िंदगी थम जाती है। तो मैं वापस से वही वाले पॉइंट पे स्ट्रेस करूँगा कि अगर आप अपने नेफ्रोलॉजिस्ट के साथ रेगुलर फॉलोअप में हैं, जितना ड्यूरेशन ऑफ डायलिसिस या जितनी फ्रिक्वेंसी ऑफ डायलिसिस उसने बताई आपको, रिकमेंड करी है, उतना आप टाइम पे लेते हैं, कोई भी डायलिसिस सेशन आप मिस नहीं करते हैं, अपनी रेगुलर सारी दवाइयाँ टाइम पे लेते हैं, डाइट का कंट्रोल करते हैं और एक अच्छे डायलिसिस सेंटर से अपना डायलिसिस करवाते हैं जहाँ पे मशीन अच्छी है, टेक्नीशियन बहुत अच्छा है, इन्फेक्शन कंट्रोल बहुत अच्छा है, तो तो आपकी अच्छी खासी लाइफ चल सकती है। हमारे पास बहुत सारे पेशेंट्स हैं जो 10-10, 12-12 साल पे भी हैं डायलिसिस पे और इवन ओल्ड पेशेंट्स भी हैं। तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ट्रांसप्लांट नहीं हुआ तो लाइफ ख़त्म हो गई है। हम रखें आपका ख्याल।